परिचय। बच्चों, आज हम Alcohol तथा Phenol की रासायनिक अभिक्रियाओं के बारे में सीखेंगे। सर, रासायनिक अभिक्रियाएँ क्या होती हैं? रासायनिक बदलाव एक प्रक्रिया है जिसमें एक अथवा अधिक पदार्थों को एक अथवा अधिक नए तथा भिन्न पदार्थों में बदला जाता है। आइए हम इसे व्यवहार में देखते हैं। जब हम ब्रोमाइन को Alcohol में डालते हैं, तब रासायनिक अभिक्रिया घटित होती है और ये एल्किल हैलाइड और पानी बनाती है। इस पाठ में हम Alcohol, Phenol तथा ether की रासायनिक अभिक्रियाओं के बारे में और अधिक सीखेंगे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। Alcohol तथा Phenol की रासायनिक अभिक्रियाओं की व्याख्या करना। व्यावसायिक रूप से कुछ महत्वपूर्ण अल्कोहलों का वर्णन करना। ether विरचन एवं इसके भौतिक और रासायनिक गुणधर्मों की व्याख्या करना। रासायनिक अभिक्रियाएँ। Alcohol नाभिक रागी और साथ ही साथ इलेक्ट्रॉन रागी के रूप में अभिक्रिया करती है। जब Alcohol नाभिक रागी के रूप में अभिक्रिया करती है, तब OH आबंध टूटता है। जब Alcohol इलेक्ट्रॉन रागी के रूप में अभिक्रिया करती है, तब CO आबंध टूटता है। प्रोटॉनित Alcohol इसी प्रकार अभिक्रिया करते हैं। प्रोटॉनित Alcohol के उपयोग करने की सबसे बड़ी हानि यह है कि Alcohol को प्रोटॉनित करने के लिए एक सांद्र अम्लीय घोल की आवश्यकता होती है। रासायनिक अभिक्रियाएँ। OH तथा CO आबंध के विदलन के आधार पर Alcohol तथा Phenol की अभिक्रियाओं को दो समूहों में बांटा जाता है। OH आबंध विदलन वाली अभिक्रियाएँ। Alcohol तथा Phenol की अम्लता। धातुओं के साथ अभिक्रियाएँ। Alcohol तथा Phenol लिथियम, सोडियम, पोटेशियम तथा दूसरी सक्रिय धातुओं के साथ अभिक्रिया कर हाइड्रोजन मुक्त करती हैं और धातु एल्कोक्साइड बनाती हैं। Phenol सोडियम फिनॉक्साइड बनाने तथा हाइड्रोजन गैस मुक्त करने के लिए सोडियम के साथ अभिक्रिया करती है। Phenol जलीय सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ भी अभिक्रिया करती है तथा सोडियम फिनॉक्साइड बनाती है। चर्चित अभिक्रिया दर्शाती है कि Alcohol तथा Phenol प्रकृति में अम्लीय हैं।
रासायनिक अभिक्रियाएँ। Alcohol की अम्लता। Alcohol की अम्लीय गुणधर्मिता OH आबंध की ध्रुवीय प्रकृति की उपस्थिति होने के कारण होती है। एल्किल समूह का इलेक्ट्रॉन मुक्त करने का प्रेरक प्रभाव है। एल्किल समूहों के प्लस आई प्रभाव के कारण ऑक्सीजन पर इलेक्ट्रॉन का घनत्व बढ़ जाता है, जिस कारण OH आबंध की ध्रुवता घट जाती है और इसलिए अम्ल सामर्थ्य घट जाता है। इस प्रकार Alcohol जब अम्ल की तरह व्यवहार करती है तो उनकी अभिक्रियता का क्रम प्राथमिक Alcohol, द्वितीयक और तृतीयक अल्कोहलों के क्रम में होता है। Alcohol सामान्य रूप में जल से कमज़ोर अम्ल है। Alcohol की सापेक्ष अम्लताएँ प्रतिस्थापकों द्वारा प्रभावित होती हैं, जो हाइड्रोक्सी समूह वहन करने वाले कार्बन से जुड़ी होती हैं। ये बहुधा एक इलेक्ट्रॉन प्रभाव द्वारा होता है, जिसे उत्प्रेरक प्रभाव कहते हैं। उदाहरण, तृतीयक ब्यूटिल Alcohol में तीन मैथिल समूहों के इलेक्ट्रॉन प्रदानी प्रभाव के कारण तृतीयक ब्यूटिल Alcohol मेथिल Alcohol की तुलना में निम्न होती है। दूसरी ओर दो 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 ट्राइफ्लुओरोइथेनॉल मेथिल Alcohol से अधिक अम्लीय होती है। ट्राइफ्लुओरोमेथिल समूह में तीन फ्लुओराइन परमाणुओं के प्रबल इलेक्ट्रॉन अपनयनक प्रभावों के कारण ऑक्सीजन पर ऋणावेश का अस्थानीकरण हो जाता है। ऑक्सीजन पर इलेक्ट्रॉन के अविभाजित जोड़ों की उपस्थिति के कारण Alcohol ब्रस्टेंद क्षारकों के रूप में भी कार्य कर सकती है। रासायनिक अभिक्रियाएँ। Phenol की अम्लता। Phenol Alcohol से प्रबल अम्ल होती है, इसलिए कि Phenol नीले लिटमस को लाल कर देती है और एल्कलियों के साथ अभिक्रिया करती है। फिर भी Phenol कार्बोक्सिलिक अम्ल से कमज़ोर अम्ल होती है, इसलिए कार्बन डाइऑक्साइड गैस पैदा करने के लिए Phenol कार्बोनेट्स अथवा बाइकार्बोनेट्स को अपघटित नहीं करती हैं। Phenol अनुनादी हाइब्रिड हैं। अनुनाद के परिणाम स्वरूप ऑक्सीजन परमाणु आंशिक धनावेश प्राप्त करता है। ये ओएस आबंध को निर्बल करता है और इस तरह प्रोटॉन की मुक्तता को सुविधाजनक बनाता है। फिनॉक्साइड आयन भी अनुनाद स्थापित हैं, लेकिन फिनॉक्साइड आयन में Phenol से ज़्यादा स्थायित्व होता है, क्योंकि Phenol में तीन योगदानी संरचनाएँ, जो कि द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ हैं, आवेशों के पृथकन को शामिल करती हैं। फिनॉक्साइड आयन के मामले में कोई भी आवेश पृथकन नहीं होता है।
अतः Phenol में प्रोटॉन को मुक्त कर अधिक स्थायी फिनॉक्साइड में बदलने की बड़ी प्रवृत्ति है। दूसरी ओर, Alcohol के मामले में न तो Alcohol और न ही एल्कोक्साइड अनुनाद संस्थापित हैं। इस प्रकार प्रोटॉन को मुक्त कर एल्कोक्साइड आयन बनाने की Alcohol की प्रवृत्ति नगण्य होती है। Phenol की अम्लता पर प्रतिस्थापकों के प्रभाव। इलेक्ट्रॉन प्रदाता समूह फिनॉक्साइड आयन के ऋणात्मक आवेश को तीव्र कर विस्थापित करते हैं और Phenol की अम्लीय प्रबलता को कम करते हैं। इलेक्ट्रॉन फिनॉक्साइड अपनयनक समूह है, जो फिनॉक्साइड आयन को स्थायित्व प्रदान करता है और Phenol की अम्लीय प्रबलता को बढ़ा देता है। इलेक्ट्रॉन अपनयनक समूह की ऑर्थो तथा पारा स्थितियों में संख्या जितनी अधिक होगी, Phenol की अम्लीय गुणधर्मिता भी उतनी ही अधिक होगी। उदाहरण, नाइट्रो समूह इलेक्ट्रॉन अपनयनक समूह है और इसलिए अम्लीय चरित्र को बढ़ा देता है। एक नाइट्रो समूह आर्थो और पारा स्थितियों पर दो ऑक्सीजन अणुओं द्वारा वहन होने वाले को एक स्थिति की अनुमति देकर फिनॉक्साइड आयन को अधिक स्थायित्व देता है। रासायनिक अभिक्रियाएँ। एस्ट्रीकरण। Alcohol एस्टर बनाने के लिए कार्बोक्सिलिक अम्ल अम्ल क्लोराइडों और अम्ल एनाइड्राइडों के साथ अभिक्रिया करती है। आइसोप्रोपिल और पानी बनाने के लिए आइसोप्रोपिल Alcohol एसिटिक अम्ल के साथ सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में अभिक्रिया करती है। एस्टर और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बनाने के लिए Alcohol क्लोराइड अम्ल के साथ प्रीडीन की उपस्थिति में अभिक्रिया करती है। मेथनॉल एस्टर और कार्बोक्सिलिक अम्ल बनाने के लिए सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में एनहाइड्राइड के साथ अभिक्रिया करती है। Phenol एस्टर बनाने के लिए अम्ल क्लोराइड और एनहाइड्राइडों के साथ अभिक्रिया करती है। Phenol कार्बोक्सिलिक अम्ल के साथ आसानी से एस्ट्रिफिकेशन से नहीं गुजरती, क्योंकि अभिक्रिया एंडोथर्मिक होती है। फिनाइल एसीटेट और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल बनाने के लिए पिरिडीन की उपस्थिति में फिनाइल एसिटल क्लोराइड के साथ अभिक्रिया करती है।
एथेनाइक एनहाइड्राइड सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में Phenol, एथेनोएट व एसिटिक अम्ल बनाने के लिए Phenol के साथ अभिक्रिया करता है। Phenol व Alcohol की एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ पिरिडीन की उपस्थिति में अभिक्रिया को एसिटिलन कहते हैं। सैलिसिलिक अम्ल का एसिटिलन एस्पिरिन बनाता है। एसिटिक एनहाइड्राइड सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में सैलिसिलिक अम्ल के साथ अभिक्रिया कर एसिटिल सैलिसिलिक अम्ल अथवा एस्पिरिन और एसिटिक अम्ल बनाता है। रासायनिक अभिक्रियाएँ। Alcohol में कार्बन ऑक्सीजन आबंध के विदलन में होने वाली अभिक्रियाएँ। हाइड्रोजन हैलाइडों के साथ अभिक्रियाएँ। Alcohol की जब हेलोजन अम्ल के साथ अभिक्रिया कराई जाती है तो वो हेलोएल्केन में बदल जाती है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल गैस को जब शुष्क जिंक क्लोराइड की उपस्थिति में एथेनॉल से गुजारा जाता है तो ये क्लोरोएथेन तथा पानी बनाता है। ये अभिक्रिया Phenol के साथ नहीं होती है। फास्फोरस ट्राईहेलाइडों के साथ अभिक्रियाएँ। हेलोएल्केन बनाने के लिए फास्फोरस हैलाइड Alcohol के साथ अभिक्रिया करता है। क्लोरोएथेन और फास्फोरस अम्ल बनाने के लिए फास्फोरस ट्राईहेलाइड एथेनॉल के साथ अभिक्रिया करते हैं। रासायनिक अभिक्रियाएँ। निर्जलन। Alcohol को जब अम्लों जैसे सल्फ्यूरिक अम्ल, फास्फोरिक अम्ल या बोरिक अम्ल के साथ गर्म किया जाता है, ये निर्जलित हो जाती है। उच्च तापमान और उच्च अम्लीय सांद्रता पर एल्केन बनते हैं। द्वितीयक और तृतीयक एल्कोहलों के निर्जलन में सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग एल्केन के पॉलीमरीकरण से बचने के लिए किया जाता है। Alcohol के निर्जलन की सुगमता निम्न क्रम में है। तृतीयक Alcohol द्वितीयक Alcohol का अनुसरण करती है और फिर प्राथमिक Alcohol का क्रम आता है। क्रियाविधि। Alcohol निर्जलन की क्रियाविधि में निम्नलिखित सम्मिलित हैं।
चरण एक, Alcohol की प्रोटोनेशन। ऑक्सीजन पर इलेक्ट्रॉन के एकांकी युगल के कारण Alcohol एक निर्बल आधार के रूप में कार्य करता है और इसलिए ऑक्सोनियम लवण बनाने के लिए प्रोटॉन को स्वीकार करता है। चरण दो, उच्च इलेक्ट्रो ऋणात्मक ऑक्सीजन अणु CO आबंध को निर्बल करते हैं। परिणाम स्वरूप इलेक्ट्रो ऋणात्मक कार्बोकैटायन बनाने के लिए प्रोटॉनित Alcohol पानी के अणु को आसानी से हटा देती हैं। ये एक धीमा चरण है और अभिक्रिया के दर निश्चित करता है। चरण तीन, बनाया गया कार्बोकैटायन अभिकरणशील होता है, इसलिए एल्केन बनाने के लिए एक प्रोटॉन को खो देता है। रासायनिक अभिक्रियाएँ। ऑक्सीकरण। Alcohol के ऑक्सीकरण में OH समूह वाले कार्बन परमाणु तथा OH समूह के ऑक्सीजन से हाइड्रोजन हटा दी जाती है। इसलिए इन अभिक्रियाओं को डिहाइड्रोजनेशन अभिक्रियाएँ भी कहा जाता है। प्राथमिक Alcohol ऑक्सीकरण पर एक एल्डिहाइड देती है, जो आगे ऑक्सीकरण पर एक अम्ल देता है, जिसमें कार्बन अणुओं की समान संख्याएँ रहती हैं। द्वितीयक Alcohol ऑक्सीकरण पर Alcohol की तरह पहले समान संख्याओं वाले कार्बन परमाणुओं के साथ कीटोन देता है। कीटोनों को फिर ऑक्सीकृत किया जाता है ताकि कम कार्बन परमाणुओं वाला कार्बोक्सिलिक अम्ल प्राप्त हो सके। तृतीयक Alcohol निरपेक्ष तथा एल्किन घोलों में ऑक्सीकरण में असफल हो जाता है। अपघटित तपित कॉपर की क्रिया। जब प्राथमिक द्वितीयक Alcohol की वाष्पों को 573 केल्विन पर घटित कॉपर पर से प्रवाहित किया जाता है, तब विभिन्न उत्पाद प्राप्त होते हैं। एक प्राथमिक Alcohol एक एल्डिहाइड के रूप में निर्जलीकृत और ऑक्सीकृत हो जाती है। एक द्वितीयक Alcohol कीटोन देती है। एक तृतीयक Alcohol फिर भी एल्कीन देने के लिए निर्जलन से गुजरती है। रासायनिक अभिक्रियाएँ। Phenol की अभिक्रियाएँ। एरोमेटिक इलेक्ट्रॉन रागी प्रतिस्थापन। Phenol एरोमेटिक इलेक्ट्रॉन रागी प्रतिस्थापन की ओर प्रबलता अभिक्रियाशील होती है। ये इसलिए है क्योंकि हाइड्रोक्सी समूह प्रबल ऑर्थोपैरा निर्दिष्ट प्रतिस्थापक हैं।
नाइट्रीकरण। तनु नाइट्रिक अम्ल में 25 डिग्री सेल्सियस पर Phenol मिलाने से मोनोनाइट्रोफिनॉल का आर्थो और पैरा समावयवी मिश्रण प्राप्त होता है। तनु नाइट्रिक अम्ल में 25 डिग्री सेल्सियस पर Phenol से ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल और पैरानाइट्रोफिनॉल प्राप्त होता है। आर्थोनाइट्रोफिनॉल में आंतर आणविक हाइड्रोजन आबंध होते हैं, जबकि पैरानाइट्रोफिनॉल में आंतरा आणविक हाइड्रोजन आबंध होते हैं। आर्थोनाइट्रोफिनॉल एक भाप वाष्पक है, जबकि पैरानाइट्रोफिनॉल अणुओं के मेल के कारण अपेक्षाकृत कम वाष्पक है और इसलिए इसको आसवन से अलग किया जा सकता है। Phenol की सांद्र नाइट्रिक अम्ल के साथ अभिक्रिया पर ये दो चार छह ट्राइनाइट्रोफिनॉल में बदल जाती है, जिसको सामान्य तौर पर पिक्रिक अम्ल कहा जाता है। जब Phenol को सांद्र नाइट्रिक अम्ल के साथ अभिकृत किया जाता है तो ये पिक्रिक अम्ल में बदल जाती है। रासायनिक अभिक्रियाएँ। हैलोजनन। मोनोहॉलीफिनॉलों के आर्थो और पारा समावयक देने के लिए Phenol कम ध्रुवीय विलायकों जैसे कार्बन डाइसल्फाइड, क्लोरोफॉर्म और कार्बन टेट्राक्लोराइड की उपस्थिति में हेलोजन के साथ अभिक्रिया करती है। ब्रोमीन Phenol के साथ अभिक्रिया करती है और दो ब्रोमोफिनॉल व चार ब्रोमोफिनॉल बनाती है। Phenol की जब ब्रोमीन पानी के साथ अभिक्रिया कराई जाती है तो ये पॉलीहेलोजन व्युत्पन्न देती है, जिनमें हाइड्रोक्सिल समूह के सापेक्ष आर्थो तथा पैरा स्थितियों पर उपस्थित सभी हाइड्रोजन परमाणु ब्रोमीन परमाणुओं द्वारा प्रतिस्थापित हो जाते हैं। दो चार छह ट्राई ब्रोमीफिनॉल बनाने के लिए Phenol ब्रोमीन पानी के साथ अभिक्रिया करती है। रासायनिक अभिक्रियाएँ। कोल्बे अभिक्रिया। 400 केल्विन के दबाव पर सोडियम फिनॉक्साइड के साथ कार्बन डाइऑक्साइड की अभिक्रिया द्वारा सैलिसिलिक अम्ल बनता है, जो उत्पाद के अम्लीकरण द्वारा अनुसरणित होता है। इसका प्रयोग एस्पिरिन बनाने के लिए किया जाता है। इस अभिक्रिया को कोल्बे की अभिक्रिया कहते हैं।
राइमर टीमन अभिक्रिया। सोडियम हाइड्रोक्साइड की उपस्थिति में 340 केल्विन पर Phenol के साथ क्लोरोफॉर्म की अभिक्रिया से मुख्य उत्पाद सैलिसिल्डिहाइड प्राप्त होता है। Phenol की यश दरज के साथ अभिक्रिया। Phenol को यश दरज के साथ तापित करने से इसको बेंजीन में बदला जा सकता है। ऑक्सीकरण। जब Phenol क्रोमिक अम्ल के साथ ऑक्सीकृत होती है, तब ये असंतृप्त संयुग्मित डाइकीटोन उत्पन्न करती है, जिसको बेंजोक्विनोन के नाम से जाना जाता है। औद्योगिक महत्व के कुछ प्रश्न। मेथेनॉल। मेथेनॉल को मेथिल Alcohol भी कहा जाता है। मूलतः इसका उत्पादन हवा की अनुपस्थिति में लकड़ी के टुकड़ों के विनाशकारी आसवन से हुआ था। इस स्रोत के कारण इसका नाम वुड Alcohol हुआ। आज मेथनॉल का अधिकतर संश्लेषण हाइड्रोजन के साथ कार्बन मोनोऑक्साइड की एक उत्प्रेरक अभिक्रिया द्वारा होता है। इस अभिक्रिया में उच्च तापमान और दाब का प्रयोग किया जाता है। गुणधर्म। ये रंगहीन ज्वलनशील तरल है। पानी के साथ सभी परमाणु में मिश्रण योग्य है। ये प्रकृति में विषाक्त है। इसके उपभोग से अंधापन और यहाँ तक कि मृत्यु भी हो सकती है। उपयोग। पेंट, वार्निश और सेल्यूलाइट के लिए एक विलायक के रूप में। औद्योगिक Alcohol को अप्राकृतिक बनाने में ताकि ये मानव उपभोग के लिए उपयुक्त न रह सके। ऑटोमोबाइल रेडिएटर्स में एक जमन रोधी के रूप में। कुछ औद्योगिक महत्वपूर्ण Alcohol. एथेनॉल औद्योगिक रूप से शीरे के किण्वन द्वारा प्राप्त की जाती है, जिसमें सुक्रोज होती है। चीनी एंजाइम इन्वर्टेज की क्रिया से ग्लूकोज और फ्रक्टोज में बदल जाती है। अब उत्पादित ग्लूकोज और फ्रक्टोज को एंजाइम चाइमेज की उपस्थिति में किण्वन से गुजारा जाता है, जिससे एथेनॉल उत्पादित होती है व कार्बन डाइऑक्साइड मुक्त होती है।
गुण धर्म एथेनॉल आनंददायक खुशबू और चटपटे स्वाद वाला एक रंगहीन परिवर्तनशील तरल है। सभी अनुपातों में विलयशील है। उपयोग रेक्टिफाइड स्प्रिट के रूप में एक रोगाणुरोधक है। ऑटोमोबाइल के रेडिएटरों में जमाव रोधी के रूप में। स्पिरिट लैंप, स्टोव, थर्मामीटर और स्पिरिट लेवल में। ईथर। ईथरों का विरचन Alcohol के निर्जलन द्वारा। Alcohol 413 केल्विन पर सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में ईथर में निर्जलित हो जाती हैं। अभिक्रिया में Alcohol के दो मोल से पानी के एक अणु को हटाने की क्रिया शामिल है। ईथर का विरचन एक द्वि अणुक नाभिक रागी प्रतिस्थापन अभिक्रिया है, जैसा नीचे दिया गया है। ये विधि प्राथमिक समूह वाले ईथरों के विरचन के लिए उपयुक्त है। संबंधित ईथरों के लिए द्वितीयक और तृतीयक Alcohol का निर्जलन सफल तरीका नहीं है। विलियमसन संश्लेषण, जब एल्किल हैलाइड सोडियम एल्कोक्साइड के साथ अभिक्रिया करते हैं तो ईथर बनती है। ब्रोमोमेथेन को सोडियम फेनेट में मिश्रित किया जाता है, जिससे मेथॉक्सीबेंजीन और सोडियम ब्रोमाइड मिलता है। Phenol को भी ईथर में बदला जा सकता है, जैसा कि नीचे दिया गया है। सोडियम हाइड्रोक्साइड को Phenol में मिश्रित करने पर ये सोडियम फिनॉक्साइड बनाता है। तब क्लोरोमेथेन मिलाने से ये एविसोल और सोडियम क्लोराइड बनाता है। ईथर। भौतिक गुणधर्म। निम्न सदस्य जैसे कि डाइमेथिल ईथर तथा डाइएथिल ईथर गैसें हैं, जबकि उच्च सदस्य रंगहीन, आनंददायक सुगंध, निम्न क्वथनांक वाले वाष्पशील तरल हैं। ईथरों की घुलनशीलता संबंधित Alcohol से तुलनीय है। ईथरों की घुलनशीलता ऑक्सीजन अणुओं की पानी के साथ हाइड्रोजन आबंध बनाने की क्षमता के कारण है। ईथरों का क्वथनांक हाइड्रोजन आबंध की कमी के कारण Alcohol की तुलना में बहुत निम्न है। निम्न ईथर निश्चेतक के रूप में क्रिया करते हैं। ईथर ध्रुवीय अणु हैं और उनके निश्चित डाइपोल मोमेंट हैं।
ईथर। रासायनिक अभिक्रियाएँ। ईथरों में सीओ आबंध का विदलन। ईथरों को एल्किल हैलाइड तथा Alcohol देने के लिए हाइड्रोक्लोरिक अम्ल या हाइड्रोब्रोमिक अम्लों का प्रयोग करते हुए विदलित किया जा सकता है। हाइड्रोआयोडिक अम्ल डाइएथिल ईथर के साथ अभिक्रिया कर एथेनॉल और एथिल आयोडाइड बनाती है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अत्यधिकता की स्थिति में विरचित Alcohol अगली अभिक्रिया से एथिल आयोडाइड बनाता है। समग्र अभिक्रिया इस प्रकार है। हाइड्रोआयोडिक अम्ल डाइएथिल ईथर के साथ 373 केल्विन पर अभिक्रिया करता है तथा इस अभिक्रिया से एथिल आयोडाइड और पानी बनाता है। हेलोजन अम्ल की अभिक्रियाशीलता हाइड्रोजन आयोडाइड के क्रम में है, जिसका हाइड्रोजन ब्रोमाइड और तब हाइड्रोजन क्लोराइड द्वारा अनुसरण किया जाता है। HI द्वारा विदलन की कार्यविधि विभिन्न सम्मिलित चरण हैं। HI का वियोजन, ईथर का प्रोटोनीकरण। आयोडाइड आयन द्वारा प्रोटोनीकृत ईथर पर नाभिक रागी आक्रमण के परिणाम स्वरूप Alcohol और एल्किल हैलाइड तैयार होता है। Phenol तथा एल्किल हैलाइड बनाने के लिए एल्किल एरिल ईथरों में एल्किल ऑक्सीजन आबंध का हाइड्रोजन हैलाइड द्वारा विदलन हो सकता है। ईथर। इलेक्ट्रॉन रागी प्रतिस्थापन। एरोमेटिक वलय से जुड़ा एलोकॉक्सी समूह वलय को इलेक्ट्रॉन रागी प्रतिस्थापन की ओर सक्रिय करता है और अंदर आने वाले इलेक्ट्रॉन रागी को आर्थो तथा पैरा स्थितियों की ओर निर्देशित करता है। हेलोजनन। फिनाइल एल्किल ईथर बेंजीन वलय में हेलोजनन से गुजरता है। इस प्रकार एनिसोल एसिटिक अम्ल में ब्रोमीन के साथ ब्रामोकरण का प्रदर्शन करता है। यहाँ तक कि आयरन तीन ब्रोमाइड उत्प्रेरक की अनुपस्थिति में भी इसमें पैरा समावयवी की लब्धि 90 प्रतिशत होती है। फ्रीडेल क्राफ्ट अभिक्रिया। निर्जल एल्यूमिनियम क्लोराइड जैसे एक लुईस अम्ल उत्प्रेरक की उपस्थिति में एल्किल हैलाइड फ्रीडेल क्राफ्ट एल्किलकरण तथा एसिल हैलाइड फ्रीडेल क्राफ्ट एसिटिल की अभिक्रिया द्वारा एल्किल तथा एसिल समूह आर्थो तथा पैरा स्थितियों पर प्रवेश करते हैं। मैथिल क्लोराइड निर्जल एल्यूमिनियम क्लोराइड की उपस्थिति में एनिसोल के साथ अभिक्रिया करता है तथा कार्बन डाइसल्फाइड तथा दो मेथॉक्सीटोल्यूनी तथा पैरामेथॉक्सीटोल्यूनी तथा पैरा मेथॉक्सीटोल्यूनी बनाता है।
एसिटल क्लोराइड निर्जल एल्यूमीनियम क्लोराइड की उपस्थिति में एनिसोल के साथ अभिक्रिया करता है तथा दो मैथॉक्सी एसिटोफेनोन व चार मैथॉक्सी एसिटोफेनोन बनाता है। नाइट्रोकरण सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल तथा सांद्र नाइट्रिक अम्ल के मिश्रण के साथ एनिसोल की अभिक्रिया आर्थो और पैरा नाइट्रोएनिसोल का मिश्रण बनाती है। क्या आप जानते हैं? ईथरों का प्रयोग बाहरी स्वच्छता एजेंटों के रूप में किया जाता है। इसका उपयोग विलायक के रूप में तथा तेल, वसा, मोम, रेजिन और एल्काइडों की निकासी के लिए किया जा सकता है। मेथनॉल एक उच्च ऑक्टेन स्वच्छ ज्वलनशील ईंधन है, जो कि ऑटोमोटिव वाहनों में गैसोलीन के लिए संभावित महत्वपूर्ण विकल्प है। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। Alcohol और Phenol, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम और अन्य सक्रिय धातुओं के साथ हाइड्रोजन मुक्त करने और धातु एल्कोऑक्साइडों बनाने हेतु अभिक्रिया करती हैं। Alcohol की अम्लीय गुणधर्मिता OH आबंध में ध्रुवीय प्रकृति की उपस्थिति के कारण है। Phenol Alcohol से प्रबल अम्ल हैं। Alcohol कार्बोक्सिलिक अम्ल अम्ल क्लोराइडों और अम्ल एनाहाइड्राइडों के साथ एस्टर बनाने के लिए अभिक्रिया करती हैं। एस्टर बनाने के लिए Phenol अम्लीय क्लोराइड और अम्लीय एनहाइड्राइड के साथ अभिक्रिया करती है। अल्कोहलों को जब हेलोजन अम्लों के साथ अभिकृत किया जाता है तो हेलो एल्केन में बदल जाती हैं। जब Alcohol को सल्फ्यूरिक, फास्फोरिक या बोरिक अम्ल के साथ गर्म किया जाता है तो वे निर्जलीय हो जाती हैं। मोनोहेलोफिनॉल के आर्थो तथा पैरा समावयकों को देने के लिए Phenol हेलोजन के साथ कमतर ध्रुवीय विलायकों जैसे कार्बन डाइसल्फाइड, क्लोरोफार्म तथा कार्बन टेट्राक्लोराइड की उपस्थिति में अभिक्रिया करती है। सैलिसिलिक अम्ल का प्रयोग एस्प्रिन बनाने में किया जाता है। अधिकतर मेथनॉल को कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ हाइड्रोजन की उत्प्रेरक अभिक्रिया द्वारा संश्लेषित किया जाता है।
एथेनॉल औद्योगिक रूप से शीरे के किण्वन द्वारा प्राप्त की जाती है, जिसमें सुक्रोज रहता है। 413 केल्विन पर सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में अल्कोहल ईथरों के रूप में निर्जलित हो जाती है। एल्किल हैलाइड और अल्कोहल देने के लिए ईथरों को हाइड्रोक्लोरिक अम्ल अथवा हाइड्रोब्रोमिक अम्ल का प्रयोग कर विदलित किया जा सकता है।